सब्सक्राइब मिरा इस नोकिस में आज मारे कमसे कम डिस्किक रामबन में अई हमारे को एसी कोई कम्पीट नहीं आई है व्मारी विजिटिंग ऑफिसर्स की भी रिपोर्ट्स आही है कुछ अग्रिया को व्यांट हुआ में कि यह वह जोफा बनता है वह अब्सक्राइब करें गांप कर हैं लिए हैं आपके यहां पर चेल रहे में थोद है अलगे Weise कि इस बात से रहे में करता हूं तो लोगों के अगनवाडी आप तो लोगों की अथर कंप्रिजिन आप तो जो बोल के चले जाते हैं तो बाद के जो काम होते हैं तो काम नहीं होते हैं इस नोकिस में आज मारे कम से कम इस्टिक राम्मन में हमारे को ऐसी कोई कंप्लीट हुई है हमारी विजिटिंग ऑफिसर्स की भी रिपोर्ट्स आई हैं तो कि एरिया को विलेच में हमारे विभी इसूस थी वह और जोलेडि प्रोचेटिटिटिटिटिग है इंप्रिशन बहुत अच्छा चल रहा है हमें national award भी मिला इसके लिए तो आपकी knowledge में कोई specific issue है if there are any specific issues which have been brought to your knowledge and not to our knowledge please bring it us to our knowledge we will take correct images not an issue जहां तक इस program का तालोग है जिसके लिए आप रिभी बाइट ले रहे हैं ये दो दिन का हमारा जो जल जीवन मिशन का और उन्होंने पानी समितीज के साथ उन्होंने हमारी जो आशा वर्कर्स हैं आंगनवारी वर्कर्स जो हमारे फ्रेंट लाइन वर्कर्स होते हैं कोविट में भी उन्होंने बहुत अच्छा काम किया और पानी समितीज की थ्रूँ इन की थ्रूँ हम वाटर कॉंजर्वेशन के बारे में हर गर नल जल जीवन मिशन और सेव दो वाटर या कैच तो वाटर या कैश तर रहें जो कैम्पेन है उसको आगे ले जाएंगे ताक के लेटी आप इसमें कॉपरेट कीजिए जो पैंचीज है लोग भी आने चाहिए अच्छा काम है लोग फोड़ा सा एवेरिस की कमी है कि लोगों को पता है हमारी हमारी एजनसी है आयसे जीवन मिशन के जो हम जो जो भी काम होता है वो उनकी नौलिज में लाते हैं हमारे ब जो है वो जल जीवन मिशन की होती है हमारा जो डिस्टिक का केपेक्स है उसमें आल्मोस्स 50 परसेंट जो फंडिंग है 420 करोड की वो जल जीवन मिशन में ही है तो जो प्लीज गेत और इंफिंडिया का फ्लाक्शिप स्कीम है और बच्चे-बच्चे को इसी बारे में पता कुछ और ऐसे बिशार मैं खड़ी अरिया गया कुछ मोह एरेस गया लोगोट कर रहें कि यह तो उन्हीं की स्कीम है यह तो लोगों की स्कीम है तो लोग कॉपरेट क्यों ही करेंगे हा कभी-कभी छोटे से इसू होते है को जीइसार बनने का कोई इशू है कोई पाइप का हमारे forest ki issues है जहां जहां forest ki issues आ रहे हैं वहां पर हम परीविश पॉर्टल पर जाकर के लिए तो दीस minor hiccups वो तो होते रहते हैं नैश्रल प्रोजेक्स में भी होते रहते हैं उता हम कर रहे हैं तो हम इस कारे कर रहा है और इसके लिए जो हमें एसार सोसाइटी को लेवल 3 की ट्रेंड़ने करवाने के लिए जम्मु कस्मिर के दो जिलिविले एक रामबन है और एक वारा मुला है अभी हमारी फर्स्ट ट्रेंडिंग है जो रामबन के अंदर हम लोग है आयुजित कर रहे हैं इस ट्रेंग के अंदर हमारे जनपरती निती हैं आंगनवाडी कारे करता है आसा सयोगनी है पंच है और इसके अलावा पीची विभाग के लोग है इन सब के साथ मिलकर के अभी जो यह योजना चल रही है इसमें कई सारे लोगों को ब्रहांतियां होती है कि यह योजना क्या सफल हो पाएगी नहीं हो पाएगी इस पानी के लिए हम सबासु है नहीं देगी तो हम लोगों को अभी से तयारी करने कि यह योजना बन करके तयार Hope कर के हमारे के आद में आ जाएगी तो जो हमारी कमनेटी बनीवे पाने समीथी नंअ से बनीओ नहीं है यह इसको पाने समीथी के नाम से बोलते हैं बाकी वागन जग direktर ग्राम जड़र सँच्छता समीथी के नाम से लाइन जा तो उस पुरी कि पूरी जिम्हेदारी होगी उस समयती का बैक में एकाउंट खुलेगा सरपंच हैं जो उसका अध्यक्स रहेगा और जो सची हैं वो उसका सची रहेगा अगर एक ग्राम पंचायद के अंदर दो गाह हैं तो दो कमेटियों के एकाउंट खुलेगा और एक ही पंचायद में 2019 से इस कार्य करम को शुरू किया गया है वीज में दो साल कोवीड के भी निकले हैं लेकिन 31 मार्च दो हजार चोईस तक हैं जो इसको कंप्लिट करने का लक्से रखा गया सर इसमें किसी हैं गरीबता वरक के लोग हैं इसमें पचिस परसेंट हैं जो जन परते निती अंदर आंगनवाडी हैं आसा से उगनी हैं सची हैं पीची विबाके हैं वो सारे लोग रहेंगे और पीची विबाकी ये जिम्मेदारी रहेंगी कि एक बार सभी ग्राम पंचायतों गेंदर एफटी के यानि उसको फिल टेस्ट किट बोलते हैं वो सभी जगह उपलब्द कबर्णक लिए तो हैं लोगन को हर थीन महां नो चाहिएं आपने ऑनल फ्रिक एस बाके कि ऐसक करने चाहिए हैं पहले पीजी विबाग के पास काम होता दा, जब ये ग्राम पंचाइट को हैंड़ा दिया जाएगा तो इसके अंदर गाउं के ही लोग हैं जिनको अगर लाइन हमारी खराब हो जाती ही तो उसका रखरकाव करना है, लाइन टूट जाती है उसको मैनेज करना है, नल कनेक्स कर अगर लाइड की प्रविम हो जाती है, उसको लेकर जेए सारा काम है ये वहाँ गाम के लोगों को करना है, तो अकर गाम के कुछ युवा पढ़े लिखे है तो उसको अवे से रोजगार मिलेगा है। Thank you sir. Call on 9469-888-333